नमस्कार दोस्तों, Vishal Sharma the legal headlines में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज की मेरी वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि यदि आप अपने किसी मित्र को या किसी अपने रिश्तेदार को अगर Paisa udhaar देने वाले हैं या उधार देने की सोच रहे हैं तो आपको किन सावधानियों का विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए जिससे कि भविष्य में आपके मेहनत की गाढ़ी कमाई का पैसा डूबने से बच सकता है और ऐसा भी संभव है कि आपका पैसा आपको वापस जरूर मिलेगा। तो दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूंगा कि यदि जब भी कोई व्यक्ति किसी को Paisa udhaar देते हैं तो दिमाग में कई सारे सवाल ऐसे होते हैं कि हम आज Paisa udhaar de rehe हैं, क्या कल को हमारा पैसा समय से वापस लौटेगा या नहीं लौटेगा। तो ऐसा क्या करना चाहिए कि जिसको आप Paisa udhaar de rehe हैं उसके दिमाग में भी ये डर बना रहे कि अगर मैंने Paisa udhaar नहीं दिया तो ये मेरे ऊपर केस कर सकता है। ठीक है, तो आइए दोस्तों हम अपनी बात को आगे बढ़ाते हैं। जब भी आप किसी को पैसा अगर उधार दें तो सबसे पहले दोस्तों आप ये सुनिश्चित जरूर करें कि जिसको आप Paisa udhaar देने वाले हैं वास्तव में वो इंसान रिलायबल है या नहीं है। कुछ तो कॉमन सेंस आपको भी यूज करना पड़ेगा कि वास्तव में उसकी ऐसी स्थिति है कि वो आपको पैसा आपका वापस कर सकता है। अगर आपको ऐसा लगता है तभी आप किसी ऐसे व्यक्ति को Paisa udhaar दीजिए। साथ ही इसके जब भी आप किसी व्यक्ति को Paisa udhaar दें तो आप एक एग्रीमेंट उनके और अपने बीच में आप जरूर बनाएं। अगर आप खुद बनाना चाहते हैं तो खुद भी बना सकते हैं। यदि आपको लीगल लैंग्वेज की जानकारी नहीं है, जो कानूनी भाषा है, अगर वो उसको आपको सही तरीके से नहीं आती तो आप अपने एडवोकेट के माध्यम से भी एग्रीमेंट बनवा सकते हैं। और जब भी आप एग्रीमेंट बनाएं तो उसके अंदर सारी चीजें डिस्क्लोज आप जरूर कीजिए कि कितना पैसा आप किस व्यक्ति को उधार दे रहे हैं और कितने परसेंट पे आप वो पैसा उधार दे रहे हैं, कितने समय के लिए आप उसको दे रहे हैं, और यदि वो जब आपका पैसा वापस करेंगे कितने समय बाद वो आपको वापस करेंगे और कितना परसेंट उसके अंदर इंटरेस्ट रहेगा। ये सारी चीजें आप उस एग्रीमेंट के अंदर जरूर लिखवाएं और दो गवाहों के उस एग्रीमेंट के अंदर सिग्नेचर भी आप जरूर करवाएं। तो अगर ऐसा कोई एक अनुबंध, एक एग्रीमेंट अगर आप दोनों के बीच में बन जाता है तो उसमें आप दोनों लोग ही बाउंड होते हैं और पैसा लेने वाले को यह चिंता हमेशा रहती है कि मैंने एक एग्रीमेंट साइन किया है और भविष्य में कभी भी वो आपके पैसे मारने की नहीं सोच सकता। ठीक है, पहला काम आपको यह जरूर करना है कि एग्रीमेंट जरूर साइन करवाना है। दूसरी चीज, जब आप पैसा किसी को उधार दें तो आप उस व्यक्ति से एक पीडीसी चेक, जो पोस्ट डेटेड चेक होता है, वो आप जरूर ले लें, क्योंकि पोस्ट डेटेड चेक यदि कोई व्यक्ति आपको देता है तो इसका मतलब आपके पैसे की श्योरिटी है और वो पैसा आपको वापस जरूर करेगा, क्योंकि जो व्यक्ति आपसे पैसा ले रहा है उसको यह जानकारी होती है कि कल को यदि मैंने इस व्यक्ति को पैसा वापस नहीं किया तो ये व्यक्ति कोर्ट में चेक लगाकर मेरे ऊपर रिकवरी सूट भी फाइल कर सकता है। तो इसलिए जितने समय के लिए वो आपसे पैसा ले रहे हैं उतने समय का, उस डेट का आप उनसे एक पीडीसी चेक आप जरूर ले लें। आप उन्हें बोलें कि भाई ठीक है, सिक्योरिटी के तौर पे आपको मेरे को एक पीडीसी चेक देना होगा। जब वो आपका पैसा पूरा रिफंड कर दें तो आप उनका चेक उनको वापस भी कर सकते हैं। तो ये काम दोस्तों आप जरूर कर लीजिए। और तीसरा और महत्वपूर्ण काम, जब भी आप किसी व्यक्ति को पैसा उधार दें तो कोर्ट में अगर मान लीजिए भविष्य में अगर कल को अगर उसका दिमाग पलट गया या अगर वो बेईमान हो जाता है, आपके पैसे वापस नहीं करता, तो आपके पास में एविडेंस होना चाहिए कि आपने पैसे उसको उधार दिए हैं, ठीक है। तो आप या तो जब भी आप पैसा उधार दें तो या तो आप उनको यूपीआई के जरिए उधार दें, जैसे कि पेटीएम या गूगल पे या फोन पे के जरिए आप उनको पैसा दे सकते हैं, या आप उनको इंटरनेट बैंकिंग के जरिए पैसा उधार दे सकते हैं, या आप उनको चेक के माध्यम से भी पैसा उधार दे सकते हैं। क्योंकि अगर आप चेक के माध्यम से या यूपीआई पेमेंट के माध्यम से आप किसी को पैसा देते हैं तो उस पेमेंट की लेने वाले के पास भी बैंक का रिकॉर्ड होता है और जिसके पास में पैसा जाता है उसके पास भी उसकी बैंक के स्टेटमेंट रिकॉर्ड होता है। तो कभी भी वो मना नहीं कर सकता कि उसने पैसा नहीं लिया। और यदि कल को वो मुकर भी जाता है, अगर आपके पैसे नहीं देता, तो आप कोर्ट में रिकवरी सूट फाइल करके आप उनसे पैसे अपने निकाल सकते हैं। तो जब भी आप किसी व्यक्ति को पैसा उधार दें तो ये तीन काम दोस्तों आप जरूर कराएं जो मैंने आपको बताए हैं, तो आप विश्वास रखिए कि फिर आपका पैसा नहीं डूब पाएगा। तो इसी प्रकार की वीडियो देखने के लिए आप हमारे इस चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर लीजिए। और अब आगे आने वाली वीडियोस में अब जो तीन नए कानून भारत के अंदर लागू हुए हैं उसके विषय में भी हम आपको जानकारी देते रहेंगे, जिससे कि अब नई kanooni jaankari, नए कानून की आपको अपडेट रहेगी और नई नई जानकारी आपके साथ भी हम साझा करते रहेंगे। तो बने रहिएगा इसी प्रकार द Legal Headlines के साथ में। हम बहुत जल्द मिलेंगे दोस्तों एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए thanks for watching this video. बहुत बहुत धन्यवाद।